फिलिस्तीन के समर्थन में इंग्लैंड में हुआ बड़ा प्रदर्शन, लाखों की संख्या में सड़कों पर उतरे लोग तुरंत युद्ध रोकने की मांग की। फलस्तीन और इसराइल के बीच जारी युद्ध को लगभग 18 दिन बीत चुके हैं। इसराइल की तरफ़ से किए जा रहे हमलों में आम आदमी अपनी जान गंवा रहे हैं। इस युद्ध को लेकर जहाँ पूरी दुनिया के नेता दो गुटों में बढ़ चुके हैं, वहीं पूरी दुनिया के अमन पसंद लोग फलस्तीन के साथ हैं। अमेरिका और इंग्लैंड खुलकर इसराइल के साथ हैं, उसके बावजूद वहाँ की जनता खुलेआम फिलिस्तीन के साथ खड़ी है। हाल ही में इंग्लैंड की सड़कों पर फिलिस्तीन के समर्थन में सबसे बड़ा प्रदर्शन हुआ है, जिसमें लाखों की तादाद में आम लोगों ने हिस्सा लिया है। लंदन के लोगों ने सड़कों पर उतरकर इस युद्ध को तुरंत रोकने की मांग की है। इसके अलावा फिलिस्तीनियों के साथ एकजुटता भी ज़ाहिर की है। ब्रिटिश सांसद क्लॉडिया वेब्बे ने इस प्रदर्शन का वीडियो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर किया है। सांसद ने कहा, हज़ारों की संख्या में, लाखों की संख्या में हम सभी फिलिस्तीनी हैं, हम चुप और चुप नहीं रह सकते। तस्वीरें लंदन से, तस्वीरें इंग्लैंड से। फलस्तीन के समर्थन में इंग्लैंड में हुए इस कदर बड़े प्रदर्शन को देखकर जनता ने भी सोशल मीडिया पर प्रतिक्रिया दी है। इस पर रिएक्ट करते हुए जनता ने कहा है, फलस्तीन में शांति और न्याय के लिए और मुख्य रूप से असहाय महिलाओं और बच्चों की सामूहिक हत्या के खिलाफ पाँच लाख लोगों ने लंदन में मार्च निकाला। आप भी युद्ध विराम की मांग में शामिल हो। एक और यूज़र ने कहा इजराइल लॉबी गुस्से में है, उन्होंने ब्रिटेन के सांसदों पर लाखों पाउंड फेंके, फिर भी लोग सड़कों पर उतरते हैं और उनका विरोध करते हैं। यूके सरकार जनता के विरोध प्रदर्शन के अधिकार को छीनने में असमर्थ है। एक और यूज़र ने लिखा, फिलिस्तीन के लिए दशकों की लड़ाई के बाद ये दृश्य मुझे उम्मीद से भरा देता है कि शायद आखिरकार दुनिया इसराइल को देख रही है कि वो क्या है, लेकिन ये मेरे दिल को तोड़ देता है कि इतने सारे विशेष रूप से इतने सारे बच्चों को तराजू के गिरने के कारण भयानक रूप से मरना पड़ा। लोगों की आँखें नम हो गई। वहीं एक और यूज़र ने लिखा, अद्भुत प्रतिक्रिया, हम फिलिस्तीन में अब युद्ध विराम और कब्जा खत्म करना चाहते हैं। लोग जहरीली मुख्य धारा मीडिया या फिलिस्तीन में नरसंहार का समर्थन करने वाले दक्षिणपंथी राजनेताओं पर भरोसा नहीं करते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इसराइल लगातार गाजा पट्टी के इलाके में बमबारी कर रहा है, जिसमें अब तक सात हज़ार से अधिक मासूम बच्चे और औरतें अपनी जान गंवा चुकी हैं। फिलिस्तीन के समर्थन में इंग्लैंड में हुए इस प्रदर्शन को आप कैसे देखते हैं, कमेंट में लिखकर बताएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरें हम आप तक पहुंचाते रहें।